अकाली दल पंजाब की कॉंग्रेस सरकार को गैंग्स्टर मुक्तार अंसारी के मामले में घेर रहा है इसे लेकर पंजाब की राजनिती गरम हो गई है अकाली दल के बड़ी नेता विक्रम सिंग मजाठिया ने कहा की सरकार के पास वेतन आयोग की शिफारिशें लागू करने का पैसा नहीं है लेकिन अंसारी का केस लड़ने के लिए सुप्रीन कोट के महंगे वकील की सेवा ली जा रही है जिससे ये सुनीचित किया जा सके की उत्तर प्रदेश का गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी जो रोपर जील में बंद है वो किसी भी हाल में अपने राज्चे यूपी में बापिस ना भेजा जा सके पैसे नहीं ऐसी स्कालर्चिप लिए पैसे नहीं मगर जे मुक्तियारन सारी ता केस नरता हुए ते सब तो टॉप ना वकील दिल्ली जाके सुप्रीम कोट के लखा कुरूरा रुपी ये खर्च कर दिन देया की गैंक्स्टर यूपी ना जाए ये हालाते बनाते है पहला से सेफ एवन यूपी गिने है जम्दाशी गैंक्स्टराली आज सेफ एवन स्टेट गैस्ट वी आईपी ट्रीटमंट ओना ते बर्थ दे ओना दी व्यादी सालगरा ओनानू जेल चे बैठे एटी वी आईपी फसिलिटीज देतियाने इस सारे दूनिया चे ओपोन करके एक्स अन्सारी नुचे इस केस्टे लेके आई है वो उसकेस चे उन्हें नौई नहीं लिया मुक्तियार अन्सारी उन्हें का एक अन्सारी तावी यह फढ़ने और जद उन्हों फढ़के ले आए है आज दो साल पूरे हो गया ना चार्चीट दायर कीती है ना उन्हें बेल क्याल दी ठिपनी हो रही है कि हाओ पंजाब शेमलेसली प्रोटेक्टिंग अंसारी और एत्वों तक क्या जा रहे है कि सैद चीफ मिनिस्टर बंड़न दा वो खवाब राकता है पंजाब चे एह लात पनाती पंजाब दे इसे करके पंजाब दी लाइन ओटर दे की लात प आपको बता दे विकरम सिंग मजाठिया का आरोप है कि पंजाब में होने वाले 2022 विधानसबा चुनाम में मुक्तार अंसारी के जरिये कॉंग्रेस चुनाम में गरबड़ी कर सकती है इसलिए कॉंग्रेस मुक्तार अंसारी पर महरबान है नियोज डेक्सक